Hare Krishna. अध्याय चौथा, श्लोक नंबर 40। अज्ञश्च श्रद्धाधानश्च संशयात्मा विनश्यति नायं लोकोऽस्ति न परो न सुखं संशयात्मनः। इसका अर्थ, किंतु जो अज्ञानी तथा श्रद्धा विहीन व्यक्ति शास्त्रों में संदेह करते हैं, वे भगवत भावनामृत नहीं प्राप्त करते, किंतु नीचे गिर जाते हैं। संशय आत्मा के लिए न तो इस लोक में न ही परलोक में कोई सुख है। इसका तात्पर्य, भगवद गीता सभी प्रामाणिक एवं मान्य शास्त्रों में सर्वोत्तम है। जो लोग पशु तुल्य है उनमें न तो प्रामाणिक शास्त्रों के प्रति कोई श्रद्धा है और न उनका ज्ञान होता है। और कुछ लोगों को यद्यपि उनका ज्ञान होता है और उनमें से वे उदाहरण देते रहते हैं, किंतु उनमें वास्तविक विश्वास नहीं करते। यहाँ तक कि कुछ लोग जिनमें भगवद गीता जैसे शास्त्रों में श्रद्धा होती भी है, फिर भी वे न तो भगवान कृष्ण में विश्वास करते हैं न उनकी पूजा करते हैं। ऐसे लोगों को कृष्ण भावनामृत का कोई ज्ञान नहीं होता, वे नीचे गिरते हैं। उपर्युक्त सभी कोटि के व्यक्तियों में जो श्रद्धालु नहीं हैं और सदैव संशयग्रस्त रहते हैं, वे तनिक भी उन्नति नहीं कर पाते। जो लोग ईश्वर तथा उनके वचनों में श्रद्धा नहीं रखते, उन्हें न तो इस संसार में और न भावी लोक में कुछ हाथ लगता है। उनके लिए किसी भी प्रकार का सुख नहीं है। अतः मनुष्य को चाहिए कि श्रद्धा भाव से शास्त्रों के सिद्धांतों का पालन करे और ज्ञान प्राप्त करे। इसी ज्ञान से मनुष्य आध्यात्मिक अनुभूति के दिव्य पद तक पहुंच सकता है। दूसरे शब्दों में, आध्यात्मिक उन्नयन में <clears throat> संशयग्रस्त मनुष्यों को कोई स्थान नहीं मिलता। अतः मनुष्य को चाहिए कि परंपरा से चले आ रहे महान आचार्यों के पद चिन्हों का अनुसरण करे और सफलता प्राप्त करे। Hare Krishna. तो ये था Srila Prabhupada जी द्वारा दिया हुआ तात्पर्य दोस्तों।
अब पिछले श्लोक में भगवान ने हमसे क्या कहा? श्रद्धावान लभते ज्ञानम तत्पर समातेन्द्रियः। और इस श्लोक में क्या बोल रहे हैं? अज्ञश्च श्रद्धाधानश्च संशयात्मा विनश्यति। पिछले श्लोक में बताया था जो श्रद्धावान व्यक्ति है वही क्वालिफाइड है ये दिव्य नॉलेज पाने का। ये ट्रांसेंडेंटल नॉलेज उसी को मिल सकता है और वो सर्वोत्तम प्राप्त कर सकता है। क्या? आध्यात्मिक शांति, यही सर्वोत्तम सिद्धि है, शांति पाना, भगवत भक्ति पाना। दूसरी, इस श्लोक में भगवान ये बताते हैं जो श्रद्धावान नहीं है, अज्ञानी है, श्रद्धा विहीन है, वो उत्तम श्रेणी नहीं पा सकते, वो कृष्ण भगवत भावनामृत नहीं प्राप्त कर सकते। और संशय आत्मा होने के कारण डाउटिंग, हमेशा डाउट करते रहते हैं ना जो लोग, वैसे टाइप के लोग ना ही इस लोक में सुख रहते हैं ना ही परलोक में सुख प्राप्त कर सकते हैं, क्योंकि वो हमेशा संशय करते रहते हैं। ये वर्स्ट सिचुएशन है। तो यहाँ पे Srila Prabhupada हमें समझाते हैं भगवान के श्लोक पे कि सबसे बेस्ट और हाईएस्ट अथॉरिटेटिव, जो पूरे शास्त्र का, वेद का निचोड़ जिसने हमें बताया है और सर्वोत्तम नॉलेज है, वो भगवत गीता में है। So Bhagavad Gita is the top most granth, it's the top most holy book. तो यहाँ पे बताते हैं Srila Prabhupada कि डिफरेंट डिफरेंट कैटेगरीज ऑफ लोग हैं, दूसरे दूसरे श्रेणी के लोग हैं जो डिस्क्वालीफाइड है। पहले भगवान ने बताया कौन क्वालिफाइड है ये नॉलेज लेने के लिए और उनको क्या पुरस्कृत मिलती है, क्या पुरस्कार मिलता है। अभी भगवान बताते हैं जो श्रद्धा नहीं रखते हैं उनको ये ज्ञान नहीं मिलता और ये लोक में तो क्या परलोक में भी वो सुख नहीं पा सकते, क्योंकि वो संशय आत्मा है, डाउटिंग सोल्स है। तो उसमें से कुछ श्रेणी क्या बताते हैं, वो लोग जो ऑलमोस्ट अपनी ज़िंदगी पशु तुल्य बना लेते हैं, पशु तुल्य हो जाती है, उनको ना ही कोई विश्वास होता है और ना ही वो कोई ये ज्ञान ले पाते हैं। और ऐसे अगर ज्ञान लिया भी है और वो कभी-कभी शास्त्रों से थोड़ा बहुत वर्णन भी करते हैं, मतलब कुछ एग्जाम्पल देते हैं, पैसेजेस पढ़ते हैं, बोलते हैं ऐसे ही, मगर उनको उस पर फेथ नहीं है। दूसरे स्थिति में जब वही चीज़ आ जाती है तो उनको अगर कहा जाए कि आपने तो ऐसे कहा था इस जगह से, तो वो बोलेंगे नहीं नहीं वो तो मैंने ऐसे ही कहा था, ऐसी बस वो तो ऐसा होता है, वैसे अपने तर्क वितर्क में ही फंसे रहते हैं।
तो दूसरे ऐसे होते हैं जो शास्त्र में फेथ तो रखते हैं, विश्वास रखते हैं, मगर वो बिलीव नहीं करते हैं और भगवान की भक्ति नहीं करते हैं, आराधना नहीं करते हैं। अभी आप ही देखिए, संसार में ऐसे बहुत लोग हैं जो नॉवेल के तौर से या ऐसी बस पढ़ने के लिए पढ़ते हैं शास्त्र को, या भगवत गीता भी मिल गई तो ऐसे ही पढ़ लेते हैं। वो असर तो करेगा उन पे, मगर जो असली असर है वो दिखाई नहीं देता, क्योंकि उन पे श्रद्धा नहीं होती है शास्त्र में, भगवत गीता में या कृष्ण भगवान पे। तो सबसे बड़ा जो श्रद्धा है, सबसे बड़ा जो Divya Gyan का सीक्रेट रिवील्ड है, वो है भगवत नाम का स्मरण करना, भगवत नाम का उच्चारण करना और सुनना, श्रवण कीर्तन करना। यही टॉप मोस्ट ड्यूटी है ह्यूमंस का, जीवात्मा का, जो हमें यहाँ से निकाल सकता है और भगवान के पास लेके जाएगा। तो जो वर्स्ट सिचुएशन, वर्स्ट से वर्स्ट सिचुएशन, भगवान क्या बोलते हैं लास्ट में, जो संशय आत्मा है, डाउटिंग सोल है, हर चीज़ में संशय करते हैं कि ये ऐसा होगा वैसा होगा, नहीं नहीं इससे ऐसे करने से ऐसा नहीं होगा, हम भी भगवान हैं, तुम भी भगवान हो, हम सब भगवान हैं, या फिर नहीं भी है, है भी, मतलब कंफ्यूज्ड रहते हैं और सुनने की इच्छा नहीं रखते हैं। जैसे हम प्रचार के वक्त काफ़ी लोगों से मिलते हैं तो बहुत जो श्रद्धावान है सच में वो इच्छा जागृत करते हैं, बताते हैं और सुनते हैं ध्यानपूर्वक और सही सही सवाल पूछते हैं। मगर जो श्रद्धा नहीं होती है वो इतना डाउट करते हैं और चाहते भी हैं कि हम भी उनके साथ उस आर्ग्यूमेंट में शामिल हो जाए। ये बहुत गलत है, इनकी सोच बहुत गलत है। ये नहीं समझ पाते हैं कि ये क्यों किया जाता है। ये इसको सकाम कर्मकांड में गिनती करते हैं, इसको पूजा पाठ बोलते हैं या अन्य देवी देवताओं का जो करते हैं ना, वैसे उनको लगता है ऐसे करना है। ये ऐसा नहीं है, ये पूजा पाठ नहीं है, सकाम कर्मकांड में नहीं आता है। ये Divya Gyan है, ये परे है, इस लौकिक जो जगत है इससे परे है ये। तो हमें किंचित मात्र भी इसमें डाउट नहीं करना चाहिए, नहीं तो हम स्थिर नहीं होंगे और हमारी ज्ञान भी स्थिर नहीं रहेगी। जैसे लोग सुनने के लिए आते तो हैं मगर फिर सुन नहीं पाते हैं। कितने लोग मुझे कहते हैं मुझे तो समझ में नहीं आता है क्या है, और डर सा लगता है बहुत, ऐसा लगता है कि ये सब रिस्पॉन्सिबिलिटी कौन लेगा, कौन ये सब करेगा, अरे हम तो इसमें फंसे हैं उसमें फंसे हैं, ऑलरेडी लाइफ में इतनी टेंशन है, बॉस की सुनो, घर की सुनो, इनकी सुनो, उनकी सुनो, इतना टेंशन, रोज़मर्रा की ज़िंदगी में दो वक्त की रोटी कमाना मुश्किल हो जाता है। और कभी-कभी तो लोग इतने ऑप्युलेंट हो भी जाते हैं कि दो वक्त की रोटी छोड़िए, बहुत कुछ उनके पास आता है तो वो भटक भी जाते हैं। ऐसे ऐसे केसेस आजकल बहुत देखने को मिलता है, क्योंकि कलयुग अब चरण सीमा पर चढ़ने लगा है। तो भी हमें बहुत ही धैर्य रखना होगा। हमें ऐसा नहीं सोचना होगा कि मुझे कुछ बहुत बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी आ गई है। नहीं, आपको सिर्फ सुनना है। सुनने मात्र से ही शुद्ध हो जाता है व्यक्ति, क्योंकि ये कोई साधारण नॉवल वाला, मैगजीन वाला या कचरा नहीं है जो हम रोज़मर्रा की ज़िंदगी में सुबह उठते उठते न्यूज़पेपर पढ़ते हैं, न्यूज़ देखते हैं। ये तो पूरी फालतू की बातें हो गई। इससे क्या हमें लाभ होता है? बस दुनिया की यहाँ वहाँ की खबर मिलती रहती है। मगर ये ज्ञान हमें इस भौतिक संसार से निकालने वाला ज्ञान है। ये हमें बताती है यहाँ से कैसे बच निकलना है। भैया तुम जेल में फंसे हो, तुम्हें यहाँ से निकलना है, कैसे निकलोगे, कैसे इसका रहस्य है, कैसे तुम पार कर पाओगे, ये रहस्य बताया गया है। तो हमें सोचना चाहिए कि हम कहाँ जा रहे हैं, हमें क्या करना है। तो यहाँ प्रभुपाद हमें सॉल्यूशन भी बताते हैं। क्या बताते हैं? निश्चित हो के एकदम निष्ठा से इन स्क्रिप्चर्स पे, इन ग्रंथों पे, शास्त्र पे आप विश्वास रखिए और एटलीस्ट ज्ञान के स्टेज पे तो आ जाइए। अगर आप इस ज्ञान के स्टेज तक आ गए तो दिव्य स्टेज पर आप आ जाओगे, आपको आध्यात्मिक जो रहस्य है वो समझ में आ जाएगा धीरे धीरे। और इसका बेस्ट जो है कैसे कर सकते हैं, वो कैसे कर सकते हैं, वो है बताते हैं Srila Prabhupada की जो महान आचार्य हमारे हैं, जो ये ज्ञान पाकर पहले मुक्त हो चुके हैं, जैसे भगवान ने हमें पिछले श्लोकों में बताया था, वैसे ही हमें इस परंपरा से ये जो उपलब्धि है ये प्राप्त करनी है। We have to succeed in this by following great Mahatmas, great acharyas को फॉलो करके ही, उनके पद चिन्हों पर अनुसरण करते हुए ही हमें सफलता प्राप्त होगी। तो निश्चित हमें ये मिलेगा ही मिलेगा, बस हमें संयमता पूर्वक पेशेंटली सुनना है। एक ही दिन में पहाड़ तोड़ना सोचने वाली बात नहीं है, ऐसा नहीं सोचना है। ये मंत्र इतना पावरफुल है, इतना पावरफुल है, आप सोच नहीं सकते। आप करोगे तब अभी आपको पता चलेगा, अनुभूति होगा। नहीं करोगे तो कैसे पता चलेगा? खाना सामने रखा है, खाना परोस दिया है, खाना निवाला मुंह तक भी लाके दिया है आपको, चबाना आपको है। आप नहीं चबाओगे तो उसका रस आस्वादन कैसे करोगे? आपको कैसे समझ में आएगा कि वो कितना रुचिकारक है? बस थाली सामने रखी हुई है और आप बैठे बैठे उसको देख रहे हो कि हाँ ये खाना है, है कि नहीं खाना है, इससे मुझे पोषण मिलेगा कि नहीं मिलेगा। नहीं, हम खाते हैं ना उसे क्योंकि हमारे शरीर को पोषण मिले। वैसे ही आत्मा का खुराक है ये Divya Gyan, भगवान की प्रीति, कृष्ण भक्ति। तो ये जब तक आस्वादन नहीं करेंगे कैसे हम इसके तरफ अट्रैक्ट होंगे? इसीलिए करना कुछ नहीं है, just sit back and listen to this knowledge. ये ट्रांसेंडेंटल नॉलेज ही आपको हर चीज़ से पार लगाएगी और हर चीज़ रिवील करेगी। Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Ram Hare Ram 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 Hare Hare. Shri Krishna भगवान की जय, Srila Prabhupada की जय।